आज हम बात करेंगे पिक्चर लुकअप के बारे में। आज की इस क्लास में बात कर रहे हैं पिक्चर लुकअप के बारे में। देखिए इसके दो टॉपिक है, एक मैं करूंगा एक आपको करना है, इसलिए ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम data का देखते हैं। मेरे पास data है, data बार में आते हैं तो मैंने कहीं पिवट से या किसी और तरीके से हमने चार अलग अलग रिपोर्ट बनाया, दिख रहा है सर? चार अलग अलग हमारे पास रिपोर्ट है।
हम्म।
अब प्रॉब्लम ये है कि मुझे ये लुकअप पिक्चर लुकअप सीट में एक बार में किसी एक को ही रिप्रेजेंट करना है, एक बार में किसी एक को ही रिप्रेजेंट करना है। और यहाँ पे हम ड्रॉप डाउन देना चाहते हैं कि नेम वाइज, मंथ वाइज। अब नेम की जगह पे हम एसओ कर देते हैं, नेम में कंफ्यूजन होता है, SO, SO wise, month wise, city wise और कोर्स वाइज। तो मैं चाहता हूं कि पर्सन यहाँ से ड्रॉप डाउन सेलेक्ट करे कि उसको एसओ वाइज रिपोर्ट देखना है तो यहाँ पे एसओ वाइज रिपोर्ट आ जाए, वो सेलेक्ट करे मंथ वाइज करना है तो मंथ वाइज आए, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ ड्रॉप डाउन बनाएंगे।
हम्म।
कैसे बनाएंगे, इसके लिए हम जाएंगे data बार में। data बार के अंदर में यहाँ देखिएगा, दिखेगा आपको data validation, data validation click किए, इसमें मैं गया लिस्ट पे और सारे नाम एक एक करके हमने लिख दिया।
हम्म।
हमने लिख दिया SO comma month comma city comma course, ठीक है। स्पेलिंग सेम होना चाहिए, स्पेलिंग में किसी तरह की दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ जैसे मैं एसओ सेलेक्ट करूं तो यहाँ एसओ की रिपोर्ट आना चाहिए। तो एक मैंने क्या किया कि एसओ वाले को एरिया को सिलेक्ट किया, कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद हम चले आते हैं लुकअप शीट पे और यहाँ हम करते हैं पेस्ट स्पेशल में पिक्चर लिंक, जो कल मैंने आपके साथ बात की थी पिक्चर लिंक की। पिक्चर लिंक पे क्लिक किया और ये हमारे पास पिक्चर लिंक आ गया। अब यहाँ देखिए मेरा जो पिक्चर है वो जो है हमारा जो ये पिक्चर है वो पिक्चर थोड़ा छोटा कर देता हूँ, हाँ ये जो पिक्चर है ये यहाँ इस फॉर्मूले से कनेक्टेड है, दिख रहा है सर? data वन ए टू से जी ट्वेंटी टू, मतलब कि मुझे कल के डेट में अगर मंथ वाइज रिपोर्ट चाहिए तो मुझे वहां जाके आई टू से लेके एम ट्वेंटी टू चेंज करना होगा। क्या करना होगा यहाँ पे कि आई टू से एम ट्वेंटी टू का एड्रेस देना होगा, तब जाके आएगा। देखिए तो काफी लंबा एड्रेस हो गया क्या।
काफी लंबा हो गया ना सर।
हम्म।
तो हम क्या करेंगे, इन सारे एरिए को एक शॉर्ट नेम देंगे। जो ड्रॉप डाउन में नेम है ना, वही शॉर्ट नेम यहाँ देंगे। कैसे शॉर्ट नेम देंगे? तो डिफाइन नेम की मदद से हम data को सिलेक्ट करके फॉर्मूला मेनू बार के अंदर जाएँगे और ये जो आपको दिख रहा है डिफाइन नेम, इस डिफाइन नेम पे क्लिक करेंगे और यहाँ एसओ है, एसओ सेलेक्ट करके हमने ओके कर दिया। फिर वापस इसको सिलेक्ट करते हैं और यहाँ हम करते हैं डिफाइन नेम और डिफाइन नेम में मैंने मंथ यहाँ पे टाइप किया तो ये बाय डिफॉल्ट आ जा रहा है क्योंकि ये हेडिंग जो है पहला यहाँ पे हेडिंग सेम लिखा हुआ है इसलिए, अदरवाइज आपको लिखना पड़ेगा। मतलब अब system इसको जो है आई टू से एम ट्वेंटी टू के नाम से नहीं, इसको मंथ के नाम से जान रही है। और यहाँ भी सेम सिलेक्ट किया और सिलेक्ट करके मैंने क्या कर दिया, डिफाइन नेम और यहाँ पे सिटी और यहाँ पे सिलेक्ट करके हमने कर दिया डिफाइन नेम और ये आ गया कोर्स। मतलब मुझे कहीं किसी और सीट पे अगर इस एरिया की जरूरत पड़ेगी, जैसे सम में करना है तो सम मैं सिंपल सा कोर्स को लूँगा, सॉरी कोर्स, और ये देखिए इसको रेफर कर दिया ना, दिख रहा है। तो system ने क्या किया, सबका एक डिफाइन नेम कर दिया, मतलब एक शॉर्ट नेम हमने बना दिया। इसको हमने एसओ के नाम से बना दिया, इसको हमने मंथ के नाम से बना दिया, इसको हमने सिटी के नाम से बना दिया, इसको हमने कोर्स के नाम से बना दिया। ठीक है, कोई दिक्कत आप लोगों को इसमें? आदेश राम जी कोई दिक्कत?
नहीं सर।
सर मुझे नहीं समझ आया ये वाला, एक बार स्टार्टिंग से बता दो सर।
क्या समझ में नहीं आया?
जो आपने स्टार्ट शुरू से कराया है मेरे को एक बार वही बता दो।
बेसिकली हम करना क्या चाहते हैं, ध्यान से देखिए, हम करना चाहते हैं ये हमारे एक data शीट पे ये चार मेरे पास रिपोर्ट है, ठीक है। लुकअप वन सीट पे इन रिपोर्ट को मुझे यहाँ पे शो करना है। मैं यहाँ से ड्रॉप डाउन चेंज करूँ तो मैंने सिलेक्ट कर लिया मंथ, मंथ सिलेक्ट करते ही मंथ का रिपोर्ट आना चाहिए यहाँ, समझे? तो हम यहाँ से मंथ को रिपोर्ट लेना चाहते हैं। तो हमने क्या किया, सबसे पहले इन सबों का एक, एक, एक डिफाइन नेम क्रिएट करके एक छोटा सा सबका वन बाय वन नाम डिफाइन कर लिया, छोटा सा। इसका नाम दे दिया एसओ, इसका नाम दे दिया मंथ, इसका नाम दे दिया सिटी, इसका नाम दे दिया कोर्स। कैसे दिया? तो सिलेक्ट करके डिफाइन नेम भी गया, यहाँ पे नाम टाइप करके ओके कर दिया, सिंपली। उसके बाद हम एक एरिए को कॉपी करके लाते हैं लुकअप, पिक्चर लुकअप पे।
और होम, यहाँ पे हम पेस्ट एज ए लिंक करेंगे। क्या करेंगे? पेस्ट एज ए लिंक। और पेस्ट एज ए लिंक करते हैं तो कल मैंने बताया था कि हर एक जो भी हम ऑब्जेक्ट लिंक करते हैं एक फॉर्मूले से लिंक होता है। देखिए फॉर्मूला है ना, ये फॉर्मूला कैसे शो हुआ? हम जब इस पिक्चर पे क्लिक करेंगे, जो लिंक पिक्चर है हमारा, इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फॉर्मूला दिखेगा। ओके, लेकिन फॉर्मूला काफी बड़ा है, लेकिन सबका ना हमने डिफाइन किया हुआ है। तो यहाँ पे हम जो शॉर्ट नेम डिफाइन है, जैसे मंथ हमने डिफाइन किया हुआ है, तो मंथ सेलेक्ट टाइप करके एंटर प्रेस करते हैं तो देखिए मंथली रिपोर्ट आ गया। आ गया मंथली रिपोर्ट। मैं यहाँ पे अगर सिटी टाइप करता हूँ तो सिटी आ जाएगा, सिटी रिपोर्ट आ गया।
हम्म।
फिर मैंने पिक्चर को सिलेक्ट किया, इस पे गए, मैंने यहाँ पे कोर्स दे दिया तो कोर्स रिपोर्ट आ गया, कोर्स वाइज रिपोर्ट आ गया। तो हमने डिफाइन नेम की इससे बेनिफिट क्या हुआ कि हम पिक्चर में बड़ी आसानी से चेंज कर रहे हैं, वरना पूरा data, पूरा रेफरेंस की एम आपका आई टू से एम ट्वेंटी टू चेंज करना थोड़ा सा टिपिकल था ना, बट ये थोड़ा आसान हो गया। यहाँ तक समझे?
हम्म।
तो बारी आती है प्रॉब्लम कि आ, मुझे यहाँ मैनुअली टाइप नहीं करना है, मैं तो यहाँ ड्रॉप डाउन चेंज करूँ और मेरा पिक्चर चेंज हो जाए, ये करना है। वो प्रॉब्लम ये है कि एसओ जो है एज ए टेक्स्ट है, इसको Computer अभी टेक्स्ट मान रहा है। याद होगा हमने मिसलेनियस कैलकुलेशन वाले फॉर्म क्लास में आपको मैंने कराया था इनडायरेक्ट फॉर्मूला। जैसे मैं यहाँ पे इक्वल सम करूँ और सम में मैनुअली एसओ लिखता हूँ तो क्या होगा, वो एसओ वाले जो data रेंज जो हमारे इसमें है, data वन में है, उसको कंसीडर करके यहाँ पे data 523 दे रहा है। लेकिन अगर मैंने यहाँ पे इक्वल सम के अंदर में इसको सिलेक्ट कर लिया और बोला कि भाई एसओ जो टाइप है ना, ये जो data वन का जो डिफाइन कस्टमाइज नेम है, डिफाइंड नेम है, उसको कंसीडर करो, तो सम कंसीडर नहीं करेगा। सम कंसीडर कब करेगा? जब इस पे हम इनडायरेक्ट का फॉर्मूला लगाएँगे। इनडायरेक्ट फॉर्मूला सम को समझाएगा कि जो एसओ जो है वो एसओ एसओ नहीं है, वो एसओ नाम का एक डिफाइंड नेम है, तो उसको कंसीडर करके फिर क्या ला देगा, 523 नंबर data ला देगा। इनडायरेक्ट फॉर्मूला हमने समझाया था। सेम यहाँ हम चार्ट में अगर मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे लिख दिया ये सी थ्री दे दिया, तो सी थ्री के ऊपर जो एसओ है उस एसओ का लिंक जो है पिक्चर लिंक नहीं करेगा, वो यहाँ पे एसओ ही दिखा देगा, क्योंकि इसको पता ही नहीं है ना कि एस, जो सी थ्री के ऊपर जो एसओ लिखा हुआ है वो सेल्स ऑफिसर का data रिपोर्ट है, जो कि data वन के अंदर ए टू से ए टू से सी एफ, हाँ एफ या जी ट्वेंटी टू तक है।
तो क्या हम इसको इनडायरेक्ट के अंदर डाल दे? तो इसी जैसे हमने सब में डाला था, इनडायरेक्ट के अंदर डाल दे, वर्क करेगा? जी नहीं वर्क करेगा, क्योंकि पिक्चर लिंक या चार्ट या कोई भी ऑब्जेक्ट कहता है कि मैं डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं लूंगा, मैं सिर्फ रेफरेंस और डिफाइन नेम लूंगा। क्या बोल रहा है? रेफरेंस एंड डिफाइन नेम, सिर्फ ए लेगा।
डिफाइन।
ठीक है, अब तो हो गई प्रॉब्लम। लेकिन डिफाइन नेम कहता है कि तुम मुझे फॉर्मूला दे दो, तो मैंने एक नया नाम बनाया एस एस ओ शो के नाम से, ठीक है ना, ये कुछ भी नाम दे दीजिए। और यहां पे मैंने फॉर्मूला लगा दिया इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट, और इस पे हमने अपना सी थ्री सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, एंड ओके करता हूं। मतलब कि अगर मैं यहाँ पे इक्वल सम के अंदर में एस एस ओ शो ले लेता हूं तो फिर किसको कंसीडर कर रहा है, एस ओ कंसीडर कर रहा है ना, और ये रिपोर्ट दे रहा है। अब मैं इसके अंदर डिफाइन नेम दूंगा, क्योंकि डिफाइन ये कहता है कि मैं डिफाइन नेम ले रहा हूं, फॉर्मूला नहीं लूंगा। तो हमने डिफाइन नेम यहां दे दिया शो, जिसके अंदर हमने फॉर्मूला लगा रखा था। आ गया रिजल्ट। अब मैं यहां चेंज करूंगा, जैसे मैंने यहाँ पे मंथ किया, एसओ पे मंथ चेंज हुआ और एसओ ने मंथ का डिफाइन नेम किया गया, मंथ का रेफरेंस किसको दे दिया, पिक्चर को, और पिक्चर फिर उसका data शो कर दिया। अब मोटा मोटी समझिए क्या करना है। सबसे पहले यहाँ पे तो ड्रॉप डाउन बनाना है। क्या बनाना है? ड्रॉप डाउन। ड्रॉप डाउन के स्पेलिंग और डिफाइन नेम के स्पेलिंग सेम होना चाहिए। ड्रॉप डाउन कैसे बनाएंगे? data वैलिडेशन में जाना है और यहाँ पे ड्रॉप डाउन का लिस्ट दे देना है सिंपली, पहला। उसके बाद data में जाना है, जितने भी आपके रिपोर्ट्स है जिसको शो करना है, हर एक रिपोर्ट को सिलेक्ट करना है और डिफाइन यहाँ पे फॉर्मूला बार के अंदर डिफाइन नेम है, सबको एक एक नाम डिफाइन कर देना है। जैसे कि हमने यहाँ पे चार नाम डिफाइन किए हुए हैं, city, course, month and and SO. Same name वही होना चाहिए जो आपने ड्रॉप डाउन में डाला है, स्पेलिंग सबको सेम होना चाहिए, स्पेस नहीं होना चाहिए, ठीक है। दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप है कि आप एक पिक्चर को कॉपी करें, कॉपी करने के बाद यहाँ data शीट पे आए और data शीट पे आने के बाद इसको कर दे paste as a picture link. क्या करेंगे? Paste as a picture link. उसके बाद थर्ड है, थर्ड स्टेप क्या है, एक और डिफाइन नेम बनाना, सो के नाम से या किसी और के नाम से, और उसके अंदर में इनडायरेक्ट फॉर्मूला और सी थ्री जो ड्रॉप डाउन है उसको सेलेक्ट कर देना।
ठीक है? और चौथा स्टेप ये होगा कि फिर पिक्चर के ऊपर क्लिक करें और यहाँ जहाँ पे इसका पाथ आ रहा है लंबा सा, उस पाथ को डिलीट कर जो डिफाइंड नेम बनाया है जिसके अंदर आपने इनडायरेक्ट का फॉर्मूला डाला है वो डाल दीजिए। सिंपल। क्लियर है?
हम्म।
समझ में आया आप लोगों को?
यस। Yes sir.
ठीक है, तो समझ में आया तो आपको क्या करना है कि एक तो जैसा मैंने किया है ना सेम आप कीजिए अपने, अपने द्वारा बनाए गए कोई data पे, पहला चीज। दूसरा, जब ये, ये पूरी तरह से आप परफॉर्म कर ले, फिर आपको तीसरा रिसर्च करना है। मेरे पास एक data टू है जो आप देख पा रहे हैं, देख पा रहे हैं data टू।
हम्म।
data टू के अंदर में आप देखेंगे कि यहाँ आईडी है, यहाँ नेम है, इसलिए यहाँ फोटो है और यहाँ पर नेम है। तो वी लुकअप फॉर्मूला से हम नेम तो ले ला दे रहे हैं, ला रहे हैं ना, लेकिन फोटो नहीं आ रहा है। तो आपको ऐसा इसको यहाँ पे क्या करना है कि जैसे मैं आई नंबर वन लिखूं तो data टू से वन के अगेंस्ट में जो बी कॉलम में फोटो है वो फोटो यहाँ पे शो होना चाहिए। मैं यहाँ पे टू करूं तो फिर अगेन टू का यह आना चाहिए, थ्री करूं तो थ्री का आना चाहिए। ओके।